टेस्ला कहते थे कि अपनी बुद्धि के अत्यधिक प्रयोग की वजह से उनकी आँखों का रंग गहरे भूरे से हल्का नीला हो गया था। निकोला टेस्ला बचपन से ही बेहद बुद्धिमान थे। वह अक्सर अपने दोस्तों एवं रिश्तेदारों को अपनी फोटोग्राफिक याददाश्त से चकित कर देते थे। निकोला टेस्ला का कद छह फुट दो इंच था। वह सदैव एक सज्जन पुरुष की भांति स्त्री किए हुए कपड़े और बालों को कंघी करके रखते थे। वह एक आकर्षक पुरुष थे जिनसे कई औरतें फिदा होती थीं, परंतु वह आजीवन ब्रह्मचारी रहे। टेस्ला का कहना था कि ब्रह्मचर्य उनकी अद्भुत बौद्धिक एवं आविष्कार करने की क्षमता का रहस्य था। निकोला टेस्ला को कॉलेज के तीसरे वर्ष में जुए की लत लग गई थी, जिसमें उन्होंने अपनी छात्रवृत्ति के सारे पैसे गवा दिए थे। ताज्जुब की बात है कि जुए की लत ने ऐसी महान शख्सियत को अपने पंजों में दबोचा था। इस ठोकर को खाने के बाद टेस्ला घर से दूर चले गए थे ताकि उनके पिता को इस बात का पता न चले। अपने जीवन की अर्ध आयु के बाद उनका कबूतरों से गहरा लगाव हो गया था। कबूतर उनको बेहद प्रिय थे। कुछ स्रोत तो यह तक कहते हैं कि उनका कबूतरों से आकर्षण इतना घनिष्ठ था जितना एक पुरुष को स्त्री से। एक बार एक सफेद कबूतरी बीमार हुई, टेस्ला उसका ख्याल रखते थे। उस कबूतर ने अपना दम टेस्ला की बाहों में ही तोड़ा था। उसकी मृत्यु से टेस्ला को गहरा सदमा लगा था और उसके पश्चात टेस्ला का मृतक शरीर उनके दफ्तर में मिला था। टेस्ला का कहना था कि उनको अपने आविष्कारों की प्रेरणा रहस्यमयी रूप से मिलती थी। उन्हें समय समय पर रोशनी की तेज चमक दिखाई पड़ती थी, जिसके पश्चात उन्हें यह सब प्रेरणाएँ मिलती थीं। यह बेहद रोचक तथ्य है क्योंकि श्रीनिवास रामानुजन भी कुछ इसी ही रहस्यमयी प्रेरणा स्रोतों का बखान करते थे। यह चमक उनको कठिन भौतिक एक गणित के सवाल हल करवा देती थी। टेस्ला के पिता अनपढ़ थे, परंतु वह भी अपनी गजब की याददाश्त के लिए जाने जाते थे। टेस्ला वाकई में एक अद्भुत वैज्ञानिक थे। कुछ लोग उन्हें पागल या सनकी वैज्ञानिक भी कह सकते हैं। उनका दिमाग सदैव कुछ न कुछ नया क्रांतिकारी सोचता रहता था। जवानी से लेकर मरते दम तक उन्होंने कई ऐसे आविष्कारों का दावा किया जिन्हें अन्य वैज्ञानिक बनाना असंभव समझते थे। वार्धेंक्लिफ टावर उनमें से एक है। वार्धेंक्लिफ टावर बनाने के लिए टेस्ला ने उस समय के करोड़पति जेपी मॉर्गन से सहायता मांगी थी, परंतु प्रोजेक्ट पूरा होने से पहले ही उनको आर्थिक सहायता मिलनी बंद हो गई थी। वृद्धावस्था में टेस्ला को ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर नामक बीमारी हो गई थी। वह सदैव अपने पास 10 से 12 नैपकिन रखते थे और दिन में कई बार अपने हाथ धोते थे। उनकी मृत्यु के बाद John G Trump, Donald Trump के अंकल, ने उनके ऑफिस में रेड मारी थी। उन्हें डर था कहीं टेस्ला की डेथ रे टेक्नोलॉजी के दस्तावेज किसी गलत हाथों में न पड़ जाए। टेस्ला का दावा था कि डेथ रे दुश्मन की सेना का पलक झपकते ही सर्वनाश करने में सक्षम थी। टेस्ला के बारे में जितना लिखें उतना काम है। उनके बारे में और जानने के लिए आप उन पर लिखी पुस्तकें एवं डॉक्यूमेंट्री देख सकते हैं। यहां तक पढ़ने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।